हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपुन टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ खाना खाने के बाद कभी ना करें ये गलतिया नहीं तो हो सकता है बड़ा नुकसान आई जानते हैं इसके बारे में जब हम खाना खाते हैं तो हम कई तरह की गलतियां कर बैठते हैं जिन से हमारी हेल्थ को कई तरह की नुकसान भी हो जाते हैं जिन पर हम थोड़ा भी ध्यान नहीं दे पाते और फिर ये छोटी-छोटी बीमारियां आग के लिए काफी लाबदायक हो सकती है तो आई जानते हैं भोजन करने के बाद कभी न पीए ठंडा पानी जब हम भोजन कर लेते हैं तो उसके बाद बिल्कुल भी ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए वैसे तो हमें भोजन करने के बाद कैसा भी पानी नहीं पीना चाहिए क्यों नहीं पीना चाहिए क्योंकि खाना खाने के बाद हमारे शरीर का ताप मन भढ़ जाता है इसलिए अगर हम खाना खाने के बाद थंडा पानी पीते हैं तो यह थजा देता है याद रखे कि खाना के कि एक खंटे बाद गुनगुना पानी पीने से हमारे शरीर के बूरे टॉक्सिंस पेशाप के जरीए पहार निकल जाते हैं जिससे हम होने वाले कई बिमारियों से बच्चाते हैं इसके लावा भूजन करने के बाद कभी भी स्मोकिंग ना करें कुछ लोगों में ये बहुत गंदी आदत होती है कि वो खाना खाने के बाद तुरंधी सिगरेट पिना शुरू कर देते हैं जो उनके लिए तो हानिकारक है ही साथी साथ वो जिन के पास रहता है उनके लिए भी काफी हानिकारक है और यदि आप अपने शरीर को तंद्रूस और स्वस्त रखना चाहते हो तो आप खाना खाने के बाद स्मोकिंग कभी ना करें क्योंकि भोजन करने के बाद स्मोकिंग आपको इतना नुकसान पहुंचाती है जितना की 10 दोस्तों मैं आपको बता दूँ हैं अगर आप खाना काने के बाद फल खाते हैं तो यह आपके पेट के बैली फेट को बढ़ा देता है जिससे आप लाखो एक्ससाइज करके भी अपने बैली फैट को कम नहीं कर पाते हैं तो इसलिए खाना खाने के तुरंद बाद फल का सेवन ना करें नमब चार भोजन करने के बाद कभी ना करें चाय का सेवन हमें कभी भी खाना खाने के बाद चाय का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि चाय की पत्ति में अम्वल जादा होता है और भोजन में प्रोटीन होता है जिससे भोजन का प्रोटीन सक्त हो जाता है और उसका पाचन कई तरह की बिमारियां बन जाती है नंबर पांच भोजन के बाद कभी भी नहीं सोना चाहिए नंबर पांच भोजन करने के तुरंद बाद कभी नहीं सोना चाहिए कभी भी खाना खाने के बाद सोना नहीं चाहिए क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए बहुत हानिकारक होता है खाना खाने के बाद सोने से भोजन सही तरीके से नहीं पचपाता है जिससे हमारे पेट में कई तरह की बिमारियां बन जाती है और हमारा मोटापा भी पढ़ जाता है तो हमेशा इतना याद रखें कि खाना खाने के बाद हमें थोड़ी देर खूमना चाहिए और खाना खाने के बाद करीब हमें धाई या तीन घंडे के बाद ही सोना चाहिए और यदि अगर हम दोपेहर में खाना खाते हैं तो हमें थोड़ी दिर आराम कर लेना चाहिए क्योंकि दोपेहर में खाना खाने के बाद सोना बहुती आवश्यक होता है जिससे हमारे शरीर को बहुत आराम मिलता है तो दोस्तों इन चोटी-चोटी चीजों को आप याद रखके अपने आपको स्वस्थ और फिट बना के रख सकते हैं तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो उम्मिद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाते हैं या फिर आप किसी परिशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारी चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेली उपचारों के साथ जिससे आप अप अपनी परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहे हेल्दी रहे खुश रहे थैंक यू